Hello friends, my name is Bhaskar. जैसा कि हम कंक्रीट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड लेक्चर लेके आ रहा हूँ तो आज हमारा लेक्चर नंबर जो है थर्ड है। तो उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि ये जो चैनल है टेक्निकल सिविल इंजीनियरिंग, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अब मैं बताऊँगा कि जो कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी में लेके आ रहा हूँ, इसके बाद मैं लाऊँगा आरसीसी के लेक्चर और बिल्डिंग मटेरियल के लेक्चर लेके आऊँगा। तो ये जो वीडियो है ये किसके लिए बेनिफिशियल है? जो फ्रेशर स्टूडेंट हैं उनके लिए भी बेनिफिशियल है, जो टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं जो अभी कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं सिविल से रिलेटेड, उनके लिए बेनिफिशियल है, और जो साइट इंजीनियर हैं उनके लिए भी जो है बेनिफिशियल है, जो साइट पर एज ए सुपरवाइजर या as a site engineer work करते हैं उनके लिए भी जो है बेनिफिशियल है। अब हम बात करते हैं कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड लेक्चर नंबर थ्री की। तो हमारा लेक्चर नंबर सेकंड में भी हमारे इंग्रेडिएंट्स ऑफ कंक्रीट चला था। तो आज क्या है, आज हमारे जो है जो कंक्रीट के जो इंग्रेडिएंट्स हैं यानी कि जो हाइड्रेशन प्रोसेस होती है उससे रिलेटेड आज हम बात करेंगे। तो इसमें क्या होता है कि जब हम कंक्रीट की बात करते हैं तो उसमें जब हम पानी मिलाते हैं, जैसे ही हम उसमें पानी की मात्रा मिलाते हैं तो पानी मिलाने पर क्या होता है, हाइड्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होती है। तो जो सबसे पहला जो आपका रिएक्टेंट्स होता है, जो सबसे पहले जो उसमें अगर मैं कहूँ कि गुड वैरायटी का आपका कंक्रीट है, तो गुड वैरायटी के कंक्रीट में ट्राई कैल्शियम जो आपका सिलिकेट होता है थ्री सी ए ओ डॉट जो है S I O two, three C O dot S I O two, यानी कि आपका जो है ट्राई कैल्शियम जो सिलिकेट है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट की जो क्वांटिटी होती है फोर्टी परसेंट होती है। आप इसको ध्यान रखिए कि गुड वैरायटी का जो कंक्रीट है उसमें ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनियम सिलिकेट की जो क्वांटिटी होती है फोर्टी परसेंट होती है। अब होता क्या है, जैसी पानी मिलाया जाता है जैसी कंक्रीट में, तो ये जो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट होता है ये रिएक्शन में जो है स्लो होता है, यानी कि पानी मिलाते ही ये प्रतिक्रिया में जो है धीमा होता है। सबसे सबसे धीमा तो नहीं होता है, धीमा होता है, क्योंकि जो इसके बाद जो डाई कैल्शियम सिलिकेट की मैं बात कर रहा हूँ वो इससे भी जो है स्लोएस्ट है। अब मैं डाई कैल्शियम सिलिकेट की बात करता हूँ C two S two C O dot S I O two, तो जो डाई कैल्शियम सिलिकेट है, डाई कैल्शियम सिलिकेट जो है रिएक्शन में कितना होता है, स्लोएस्ट इन रिएक्शन, और इसकी जो क्वांटिटी है कंक्रीट में थर्टी परसेंट होती है। तो जो गुड वैरायटी का आपका कंक्रीट है, गुड वैरायटी के कंक्रीट में डाई कैल्शियम सिलिकेट की जो क्वांटिटी है वह है आपकी थर्टी परसेंट, और ये रिएक्शन रिएक्शन में क्या है, स्लोएस्ट रिएक्शन है, स्लोएस्ट है रिएक्शन में, यानी कि ट्राई कैल्शियम सी थ्री एस की कंपेरिजन में क्या है कि उससे भी जो है ज़्यादा धीमा आपका कौन है, डाई कैल्शियम सिलिकेट है। उसके बाद बात करते हैं ट्राई कैल्शियम जो है एल्यूमिनेट की। ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट जो है आपका, ये आपका फॉर्मूला थोड़ा गलत लिखा गया है, tri calcium aluminate C three A. Tri calcium aluminate जो होता है फास्ट इन रिएक्शन, जैसे ही हम कंक्रीट में जो है पानी मिलाते हैं, जैसे हाइड्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होती है, तो सबसे पहले जो रिएक्ट करता है वह आपका है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट यानी कि सी थ्री ए।
ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट करता क्या है? ये आपका जो है इनिशियल जो सेटिंग टाइम होती है उसको भी इंक्रीज करता है, यानी कि कंक्रीट में अगर मैं कहूँ कि जो जमने की जो शक्ति होती है, यानी कि जो प्रारंभिक जमाव समय को जो बढ़ाता है, वह आपका जो है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है। और कंक्रीट में जो इसकी क्वांटिटी होती है, गुड वैरायटी का जो कंक्रीट होता है, उसमें इसकी क्वांटिटी जो है इलेवन परसेंट जो है होती है। आप इन तीनों चीज़ों को ध्यान में रखिए। एक तो इनके जो परसेंटेज हैं गुड वैरायटी के कंक्रीट में forty percent, thirty percent, eleven percent, इनको ध्यान रखिए। दूसरा इनका फॉर्मूला ध्यान रखिए और जो है कौन रिएक्शन में स्लो है, कौन रिएक्शन में जो है स्लोवेस्ट है और कौन जो है रिएक्शन में फास्ट है, इनको जो है ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं आगे कि जो आपका ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट है। अब मैं पहले बात करूंगा ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हो सकते हैं या जितने भी क्वेश्चन आपके ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट से रिलेटेड बन सकते हैं उनकी बात करूंगा। तो इन ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट जो आपका जनरली यूज किया जाता है, 95% आपके सीमेंट क्लिंकर हैं इसमें ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट में, और 5% आपका इसमें जिप्सम है। तो इसमें क्या होता है कि the first one to react with water is, यानी कि जल से सबसे पहले जो अभिक्रिया करने वाला, क्रिया करने वाला जो आपका कंस्टिट्यूएंट्स है, यानी कि जो घटक है इसमें, वह क्या है आपका ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है, three C A O dot A L two O three. Cement में अगर कंक्रीट में पानी मिलाया जाए तो सबसे पहले जो रिएक्ट होगा वह ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है, ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं एक क्वेश्चन और आगे, the constituents of cement which is responsible for initial setting time of cement, यानी कि जो सीमेंट है, सीमेंट के इनिशियल सेटिंग टाइम यानी कि आरंभिक जो जमाव काल है, जो आपका ओपीसी और पीपीसी जनरली इनके लिए कितना होता है, मोर देन थर्टी मिनट होता है, और final setting time less than ten hour यानी कि सिक्स हंड्रेड मिनट होता है, इसको ध्यान में रखिए। तो सीमेंट के आरंभिक जमाव समय के लिए जो घटक जो है, जो जिम्मेदार होता है, जो उत्तरदायी घटक है, वह आपका क्या है, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है। तो पूरी बात ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की की जाएगी। जिप्सम, अब क्या है, जिप्सम जो C S O four dot two H two O is added to cement. Cement में अगर हम जिप्सम मिलाते हैं तो एक तो हम एज ए रिटार्डर इसका यूज करते हैं, सीमेंट को हम एज ए क्या करते हैं, रिटार्डर यानी कि मंदक के रूप में जो है जिप्सम का यूज करते हैं। लगभग दो से तीन परसेंट जिप्सम को हम मिलाते हैं, मैक्सिमम पाँच फाइव परसेंट। तो होता क्या है कि जिप्सम क्या आता है, एज ए रिटार्डर काम करता है, यानी कि जो इनिशियल सेटिंग टाइम आपका होता है थर्टी मिनट, उसको जो है और बढ़ाता है, यानी कि उससे कम नहीं होना चाहिए, और बढ़ाएगा, उसको रिटार्डर मंदक के रूप में काम करेगा। तो gypsum is added to cement to counteract tricalcium aluminate. ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि जो जिप्सम है यह क्या करता है, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की जो तीव्र क्रिया होती है, यानी कि जो तेजी से जो क्रिया करता है, रिएक्शन करता है, उसको धीमा करने के लिए इसका यूज किया जाता है। उसके बाद आगे बात करेंगे, in the cement the compound quickest to react with water is, यानी कि सीमेंट में ऐसा यौगिक जो पानी मिलाने पर जो है सबसे तेजी से जो है कार्य करता है, वह आपका ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है। बार बार ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट से ही बनते हैं।
तो in the cement the compound quickest to react with water जल से क्रिया करने वाला जो सबसे तेज़ी से जो यौगिक है सीमेंट में वह ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट। उसके बाद बात करते हैं the compound first to settle in cement is, cement में टिकने वाला जो प्रथम यौगिक है वह कौन सा होता है? तो टिकने वाला प्रथम यौगिक का मतलब ये है कि टिकने वाला प्रथम यौगिक यानी कि जो सबसे पहले कंपाउंड रिएक्ट करता है या जो सबसे पहले सेटल होता है वह आपका ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट है। यही आपका इनिशियल सेटिंग टाइम को भी जो है बढ़ाता है, यही देता है उसको। Rapid setting cement contains relatively higher proportion of, यानी कि जो तेजी से जो जमने वाला, जो तेजी से कठोर होने वाला जो सीमेंट है वह उच्च अनुपातन किसका रखता है, हाई प्रोपोर्शन किसका रखता है, वह ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट का रखता है। तेजी से जो जमेगा, जो सीमेंट तेजी से जमेगा उसमें हायर प्रोपोर्शन किसका होगा, ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट का होगा, ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं कि जो आपका फ्लैश सेटिंग है सीमेंट का, सीमेंट का जो फ्लैश सेटिंग है is due to the hydration of, किसके जलायोजन के कारण सीमेंट का जो तेजी से जो है सेटिंग यानी कि जमाव जो है होता है। सीमेंट पेस्ट का तेजी से जलायोजन जो है किस आ, सीमेंट का हाइड्रेशन यानी कि जब हाइड्रेशन होता है, जलायोजन होता है तो तेजी से जो जमाव होता है वो किसके कारण होता है, वो भी जो है आपका ट्राई कैल्शियम जो है एल्यूमिनेट होता है, यानी कि सी थ्री ए ट्राई ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। जैसे ही ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट कंक्रीट में हम पानी मिलाते हैं तो सबसे पहले रिएक्ट भी यही करेगा, आपका इनिशियल सेटिंग टाइम यही देगा, सेटिंग रेट यही देगा। तो the flash setting time of cement paste is due to the hydration of tricalcium aluminate. UKPSC JE जो है 2012 में जो है ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसको ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं which of the following Bugge's compound of cement liberates maximum heat of hydration. देखो आपको यहाँ पर ध्यान में रखने वाली बात क्या है कि जो आपका बुगेज कंपाउंड है, बुगे कंपाउंड में क्या होता है, इसको आप जो है थोड़ा ध्यान में रखिए कि बुगे कंपाउंड में क्या क्या आता है। जैसे ही हम सीमेंट यानी कि कंक्रीट जब बनाते हैं तो जब पानी मिलाते हैं तो जो हाइड्रेशन प्रोसेस होती है उसमें चार तरीके की चीज़ें बनती हैं। एक आपका जो है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, उसके बाद एक जो है di calcium silicate, tri calcium silicate और tetra calcium aluminoferrite C four A F की बात होती है। तो जो ट्राई कैल्शियम जो गुड वैरायटी का कंक्रीट था, हमने उसमें बात की कि जो मेजर पार्ट रहेगा आपका किसका रहेगा, अभी हमने बात की जो गुड वैरायटी का कंक्रीट है उसमें मेजर पार्ट आपका किसका है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का है, forty percent di calcium silicate का थर्टी परसेंट और जो है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का सी थ्री ए का जो है इलेवन परसेंट जो है क्वांटिटी होती है। अब होता क्या, बुगेज कंपाउंड में क्या होता है कि मैक्सिमम हीट ऑफ हाइड्रेशन यानी कि जलायोजन की जो अधिकतम ऊष्मा निकलती है, बाहर निकलती है, उसके हिसाब से क्या है इनका जो है, इनको जो है अरेंज किया गया। तो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का बुगेज कंपाउंड में ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट से सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन यानी कि जलायोजन की ऊष्मा निकलती है। उसके बाद लेस देन इस, इससे छोटा क्या है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, उसके बाद जो है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेराइट और सबसे कम जो ऊष्मा निकलती है डाई कैल्शियम सिलिकेट से निकलती है। अब इसमें यह भी पूछा जाता है कि जैसे इसमें क्या है कि ये तो बुगेज कंपाउंड है, ये तो किसके बेस पर है, ये जो आपके हैं, ये जो है हीट ऑफ़ हाइड्रेशन जलायोजन की ऊष्मा, यानी कि जो जलायोजन ऊष्मा निकलते हैं उसके हिसाब से। एक होता है सीमेंटियस प्रॉपर्टी के आधार पर। तो सीमेंटियस प्रॉपर्टी की अगर हम बात करेंगे तो उस केस में फिर जो है आपका डाई कैल्शियम जो सिलिकेट होगा, सॉरी ट्राई कैल्शियम जो सिलिकेट होगा जिसकी फोर्टी परसेंट क्वांटिटी होती है, वह सबसे पहले में आएगा। उससे कम क्या होगा आपका जो है di calcium silicate thirty percent ये, उसके बाद ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट जो है आपका इलेवन परसेंट ये रहेगा, और उसके बाद टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियम फेराइट सबसे लास्ट में आता है, वो है आपका सीमेंटियस प्रॉपर्टी के बेस पर, ये है आपका हीट ऑफ़ हाइड्रेशन के बेस पर, इसको ध्यान में रखिए। एक इसमें ये पूछा जाता है कि रेट ऑफ़ हाइड्रेशन, अगर रेट ऑफ़ हाइड्रेशन के बेस पर पूछा जाए आपसे, यानी कि जलायोजन दर के आधार पर पूछा जाए, तो जो टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेराइट है C four A F, C four A F tetra calcium aluminoferrite जो सी फोर ए एफ है, इसकी जो जलायोजन दर होती है सबसे ज़्यादा, उसके बाद टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनेट उससे कम, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट उससे कम, और लास्ट में आता है डाई कैल्शियम सिलिकेट। अब होता क्या है, जो आपका ये डाई कैल्शियम सिलिकेट है, ये तो आपका क्या है कि जैसे जैसे आपका जो है टाइम ड्यूरेशन बीतता जाता है, या आपके जो है लॉन्ग ड्यूरेशन जैसे जैसे बीतता जाएगा, एक साल, डेढ़ साल, दो साल, ये आपकी स्ट्रेंथ को जो है गेन करते रहेगा। जो आपका ट्राई कैल्शियम सिलिकेट है आफ्टर ट्वेंटी एट डेज, अट्ठाईस दिन की जो सामर्थ्य देगा ट्राई कैल्शियम सिलिकेट देगा। डाई कैल्शियम सिलिकेट आपकी जो है लॉन्ग ड्यूरेशन तक जो है जैसे जैसे इस पर लोड आते रहता है तो इसकी स्ट्रेंथ जो है इंक्रीज होते जाएगी टाइम ड्यूरेशन बीतने के साथ, एक एक साल तक जो है इसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है। उसके बाद बात करते हैं first twenty eight days strength of concrete is due to, यानी कि कंक्रीट की पहले अट्ठाईस दिन की जो सामर्थ्य मिलती है वह किसके द्वारा मिलती है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट के द्वारा मिलती है। इनको जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से एकदम दिमाग में रखें, बार बार पूछे जाते हैं क्वेश्चन। उसके बाद है dry calcium silicate. Di calcium silicate की अगर हम बात करें तो जनरेट से लेस हीट ऑफ हाइड्रेशन, जलायोजन की तो ये कम ऊष्मा उत्पन्न करता है, यानी कि जब हम पानी मिलाते हैं तो हाइड्रेशन प्रोसेस में इसकी हीट तो कम निकलती है, लेकिन यह आपका जो है लगभग सालों तक चलने वाली प्रोसेस है। इसमें क्या होता है कि हीट जो है आपकी जो है काफ़ी लंबे समय तक जो है निकलते रहती है और स्ट्रेंथ ये गेन करता है, जैसे जैसे टाइम ड्यूरेशन बीतता जाएगा स्ट्रेंथ आपकी गेन होती रहेगी लंबे समय तक। और क्या कह सकते हैं इसमें जो है gain strength of concrete till long duration, यानी कि लंबे समयावधि तक कंक्रीट का स्ट्रेंथ ग्रहण करना, gain strength of concrete till long duration, समय बीतते जाएगा, जितना ज़्यादा समय होगा आपका, छः महीने, एक साल, डेढ़ साल, ये जो स्ट्रेंथ मिलेगी यह मिलेगी आपकी जो है dry calcium di calcium silicate के द्वारा, two C O S I O two के द्वारा जो है मिलेगी, ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं approximate ratio of the strength of cement concrete of seven days of that of twenty eight day. आपको पता है कि जब हम कंक्रीट की प्लेसिंग करते हैं तो सेवन डेज में जो हमें स्ट्रेंथ मिलती है वह स्ट्रेंथ हमें मिलती है लगभग जो है सिक्सटी फाइव से सेवेंटी परसेंट जो है स्ट्रेंथ हमें मिलती है। सिक्सटी फाइव से जो है कितना मिलती है, सिक्सटी फाइव से जो है सेवेंटी परसेंट हमें जो है स्ट्रेंथ मिलती है कब, सेवन डेज में। लेकिन जब हम ट्वेंटी एट डेज की सेटिंग की बात करें सीमेंट कंक्रीट की, तो अट्ठाईस दिन के बाद जो सीमेंट कंक्रीट की जो हमें स्ट्रेंथ मिलती है अट्ठाईस दिन के बाद जो सीमेंट कंक्रीट की स्ट्रेंथ मिलती है, अट्ठाईस दिन के बाद जो सीमेंट कंक्रीट की स्ट्रेंथ मिलती है, वह मिलती है आपकी जो है नाइन्टी परसेंट। अब इनका रेशियो है कि सात दिन की आपकी जो कंक्रीट की जो सामर्थ्य है और अट्ठाईस दिन की कंक्रीट की सामर्थ्य का जो अनुमानित समय मिलेगा आपको या अनुमानित जो अनुपात मिलेगा वह कितना मिलेगा तो वह आपका मिलता है लगभग जो है zero point six seven, zero point six seven. अब यहाँ पे क्या है ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिए, ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स है, वन है, ज़ीरो पॉइंट एट फाइव है, वन पॉइंट वन फाइव, यानी कि जो ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन से जो रिलेट कर रहा है नियर बाई है, वह वैल्यू कितनी है, ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स। तो ये इसका उत्तर हो गया। उसके बाद बात करते हैं in between seven days and twenty eight days and estimated ratio of the strength of concrete cement is, यानी कि सात दिन की जो सीमेंट कंक्रीट की जो सामर्थ्य है और अट्ठाईस दिन की जो सामर्थ्य है उसका जो अनुमानित समय है, एक एस्टिमेटेड जो अनुपात है वह कितना होता है। ऑप्शन के हिसाब से देखिए थ्री बाई फोर दिया गया है आपको, वन बाई टू दिया गया है, वन बाई थ्री दिया है, टू बाई थर्ड, तो ये होता है आपका टू बाई थर्ड, यानी कि सिक्सटी सेवन परसेंट दिया गया है। अगर आपका सिक्सटी सेवन परसेंट ना हो तो इसको हम कह सकते हैं कितना ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन जो है, ज़ीरो पॉइंट जो है सिक्स सेवन भी जो है हो सकता है। इसको हम कितना कह सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट जो है six seven, zero point six seven भी जो है यह हो सकता है। या तो आप टू बाई थर्ड ध्यान रखिए या सिक्सटी सेवन परसेंट ध्यान रखिए या जो है ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन जो है ध्यान रखिए। Please keep in mind these points. उसके बाद बात करते हैं, उसके बाद क्या होता है कि for the complete hydration of cement the necessary ratio of water cement should be. देखिए वाटर सीमेंट की जब बात करते हैं तो आ, सीमेंट के हाइड्रेशन के लिए, यानी कि अगर उसका हम कंप्लीट हाइड्रेशन करें, अगर हम पूर्ण जलायोजन की बात करें सीमेंट की, तो जो आवश्यक अनुपात होना चाहिए वाटर सीमेंट का कंक्रीट बनाने के लिए पूरे जलायोजन के लिए, तो वह more than 0.35 but less than 0.6, यानी कि मिनिमम वैल्यू जो है आपकी 0.35 रहनी चाहिए, मैक्सिमम वैल्यू 0.60, यानी कि जो कंक्रीट कंक्रीट का जो कंप्लीट हाइड्रेशन होगा मिनिमम वैल्यू उसमें 0.35 रहती है, मैक्सिमम वैल्यू 0.60। यह आपका बहुत बार पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिए। जैसे अब देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया, minimum water cement required for full hydration of cement is, cement के संपूर्ण जलायोजन के लिए या फुल फुली हाइड्रेशन के लिए जो हमें वाटर सीमेंट की जो क्वांटिटी हमें रिक्वायर्ड है, न्यूनतम जो क्वांटिटी रिक्वायर्ड है वह ऑप्शंस के हिसाब से, देखिए ऑप्शंस जो नियर बाई है आपका 0.3 के वह 0.6 है, तो ये मिनिमम क्वांटिटी है। अगर 0.35 होता तो 0.35 भी होता। तो ऑप्शन के हिसाब से लिया आप ध्यान में रखिए कि 0.35 से इसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, 0.60 से जो है कम होती है, इसको ध्यान में रखिए। अगर यहाँ पर पूछा जाता है कि maximum water cement ratio required for full hydration of cement is, तो वहाँ पर आपको देखना पड़ता है कि जो मैक्सिमम वैल्यू है वह कहाँ जा रही है, 0.60, तब आप जो है 0.60 को जो है टिक करते हैं। उसके बाद बात करते हैं pH value of water for concreting work lies between, यानी कि कंक्रीटिंग वर्क हम कर रहे हैं तो उसमें हम जो है वाटर सीमेंट रेशियो बनाना है, हमें स्लरी फॉर्म देना है, तो उसमें पानी की मात्रा कितनी होनी चाहिए, पानी आपका जो है क्या उसमें जो है इम्प्योरिटीज जो है नहीं होनी चाहिए, क्या उसमें जो है आपके जो आपकी कार्बनिक अशुद्धियाँ होती है ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज भी आपकी 200 हंड्रेड एमजी पर लीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या है, जो पीएच की वैल्यू की गई है not less than six it should be not less than जो है सिक्स या कभी भी जो है छः से कम नहीं होना चाहिए और जो लाइज करेगा वह जो है सिक्स पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव के बीच जो है लाई करनी चाहिए इसकी वैल्यू। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, इसको भी ध्यान रखिए। उसके बाद बात करते हैं If P is the standard consistency of cement, the amount of water used in conducting the initial setting time test on cement is. अगर P क्या है, सीमेंट की मानक ससंजकता है तो उस केस में जो जल की मात्रा जो उपयोग की जाएगी किसके लिए, आरंभिक जमाव काल के लिए, सीमेंट का जो इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट है उसको कंडक्ट करने के लिए जो जल की मात्रा हमें आवश्यक होगी वह कितनी होगी, जीरो पॉइंट एट फाइव जो है पी, जहाँ पी क्या है, where P is the standard consistency of cement, cement की मानक ससंजकता है जिसको हम जो है विकाट निडल एपरेटस के द्वारा भी जो है चेक करते हैं कंसिस्टेंसी को सीमेंट की। अगर हम यहाँ पर बात करूँ द अमाउंट ऑफ वाटर, एक क्वेश्चन और है इसमें, the amount of water used in performing setting time test of cement is where assuming P equal to जो है standard consistency of cement zero point eight five. देखो ये UKPSC-JE 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखिए और जो है ऐसी क्वेश्चन इसकी आपको जो है प्रैक्टिस करनी है। The amount of water used in performing setting time test of cement is P equal to जो है कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट, ये भी आपको जो है zero point eight five P है, इसको जो है ध्यान में रखिए। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट, अब जो है slump test for concrete is carried out of determine. देखो जो कंक्रीट के लिए जो स्लम्प टेस्ट, सीमेंट कंक्रीट के लिए जो क्या होता है कि स्लम्प टेस्ट क्या है, to find out the workability of concrete. Concrete की सुकार्यता ज्ञात करने के लिए हम जो है स्लम्प टेस्ट करते हैं। तीन टेस्ट और भी हैं, उनके बारे में मैंने फर्स्ट वीडियो में बात की है। तो यहाँ पे वर्केबिलिटी है, workability of concrete is directly proportional to concrete की जो सुकार्यता है, यानी कि जो इजी टू फ्लो है, यानी कि मैसन्स को जो कंक्रीट प्लेस करने में एकदम ईजी रहता है, तो वही आपकी वर्केबिलिटी है। तो वह सीधे जो है किसके अनुपातिक होती है, समानुपातिक होती है, वह एक तो वाटर सीमेंट रेशियो के, जल सीमेंट अनुपात के, एक ग्रेडिंग ऑफ एग्रीगेट के। पानी की मात्रा बढ़ेंगे वर्केबिलिटी बढ़ेगी, लेकिन स्ट्रेंथ कम मिलेगी। ग्रेडिंग ऑफ एग्रीगेट बड़े से लेकर छोटे तक के हर पार्टिकल अगर उसमें है तो आपको वर्केबिलिटी अच्छी मिलेगी। उसके बाद बात करते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग वर्केबिलिटी, यानी कि सुकार्यता को प्रभावित करने वाले क्या क्या कारक होते हैं जो वर्केबिलिटी को अफेक्ट करते हैं। तो उसमें एक तो एडमिक्सचर है। एडमिक्सचर क्या होते हैं, सम्मिश्रक होते हैं, यानी कि एडमिक्सचर्स, अगर मैं एडमिक्सचर की बात करूं तो admixtures are the material which increase the strength and workability of concrete, यानी कि कंक्रीट की जो सुकार्यता है और जो कंक्रीट की सामर्थ्य है उसको बढ़ाने वाले जो पदार्थ होते हैं वही आपके एडमिक्सचर कहलाते हैं। जैसे यहाँ पे क्या है कि एयर इंट्रेनिंग एडमिक्सचर है, प्लास्टिसाइजर्स हैं, सुपर प्लास्टिसाइजर हैं, और अगर मैं बात करूं तो इसके अलावा रिटार्डिंग कंक्रीट एडमिक्सचर होते हैं जो मंदक कंक्रीट सम्मिश्रक होते हैं, मंदक के तौर पर काम करते हैं। एक होते हैं एसिलरेटिंग कंक्रीट एडमिक्सचर, त्वरित कंक्रीट सम्मिश्रक। इसके अलावा भी एडमिक्सचर्स होते हैं जो कंक्रीट में मिलाने पर उसकी स्ट्रेंथ या प्रॉपर्टी या जो है वर्केबिलिटी या जो है वाटर टाइटनेस कह दो, इम्परमेबिलिटी, सब में जो है इंक्रीजमेंट कर देता है, वृद्धि करता है, वही आपके एडमिक्सचर होते हैं। उसके बाद बात करते हैं सरफेस टेक्सचर। तो सरफेस टेक्सचर क्या है, स्मूथ सरफेस और रफ सरफेस की अगर हम बात करें, अगर स्मूथ सरफेस है अगर तो आपकी वर्केबिलिटी इंक्रीज होगी, स्मूथ सरफेस, सरफेस के केस में वर्केबिलिटी आपकी इंक्रीज करेगी, जबकि अगर रफ सरफेस है तो उस केस में वर्केबिलिटी जो है डिक्रीज करेगी, सुकार्यता क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। उसके बाद बात करते हैं वर्केबिलिटी और जो है साइज ऑफ एग्रीगेट पर निर्भर करता है।
पार्टिकल साइज़ अगर आपका इंक्रीज हो रहा है तो सरफेस एरिया डिक्रीज होगा। अगर मैं बात करूँ पार्टिकल साइज़ आपका जो है ग्रेवल है, पार्टिकल साइज़ यानी क्ले सैंड से आपका बड़ा पार्टिकल अगर ग्रेवल है तो उस केस में सरफेस एरिया आपका जो है डिक्रीज हो जाएगा। अगर पार्टिकल साइज़ आपका डिक्रीज हो रहा है तो सरफेस एरिया आपका क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा। अगर मैं कहूँ कि कोई कोलोइडल पार्टिकल्स हैं जिन जिनका जो साइज़ होता है टेन की power minus three M M to ten की power minus six M M के बीच होता है, तो पार्टिकल साइज़ जितना छोटा होगा तो उसका उतना ज़्यादा जो है सरफेस एरिया घेरेगा, तो सरफेस एरिया उतना ज़्यादा होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कोलोइडल पार्टिकल की बात करूँ तो देखिए कोलोइडल पार्टिकल्स में क्या होते हैं, जैसे आपके जो है स्मॉग हो गया, यानी कि जो धुआँ हो गया smog, S M O G smog, और जो है आपका फॉग हो गया कोहरा, और जो एरोसॉल होते हैं, जो एरोसॉल होते हैं, एरोसॉल ये सब किसमें आते हैं, कोलोइडल पार्टिकल्स में। इनका साइज़ टेन की पावर माइनस थ्री से टेन की power minus six M M के बीच होता है। तो ये पार्टिकल्स क्या है, आपके जो क्ले पार्टिकल है उससे भी बहुत महीन है, बहुत छोटा पार्टिकल है, तो इसका सरफेस एरिया जो है उतना ही जो है ज़्यादा होगा। उसके बाद शेप ऑफ एग्रीगेट की बात करते हुए चलें तो राउंडेड एग्रीगेट और एंगुलर एग्रीगेट, राउंडेड एग्रीगेट अगर हम यूज कर रहे हैं तो गोलाकार अगर मिलावा आपका यूज किया जा रहा है तो सुकार्यता आपकी जो है इंक्रीज होगी, बढ़ेगी। अगर एंगुलर एग्रीगेट आप यूज करेंगे तो वर्केबिलिटी आपकी डिक्रीज होगी। अगर आप राउंडेड एग्रीगेट यूज कर रहे हैं तो वर्केबिलिटी बढ़ने के साथ साथ आपकी स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ कॉम्पैक्शन आप ज़्यादा दे सकते हैं और जो परसेंटेज ऑफ वॉइड्स हैं वह उतने कम हो जाएंगे, क्योंकि अगर एक परसेंट भी अगर आपका वॉइड रह जाएगा स्ट्रक्चर में तो आपकी जो स्ट्रक्चर की जो स्ट्रेंथ है वह फाइव परसेंट जो है डिके कर जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो आपको नंबर ऑफ वॉइड से हटाने होते हैं, इसलिए जो है कॉम्पैक्शन किया जाता है। उसके बाद कहते हैं वाटर कंटेंट। वाटर कंटेंट क्या है आपका, अगर लिक्विडिटी यदि तरलता बढ़ रही है आपकी किसमें, कंक्रीट बनाने में आपकी अगर तरलता बढ़ी यानी कि आप पानी की मात्रा बढ़ा रहे हैं तो वर्केबिलिटी आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। जो भी मैसन काम कर रहा है साइड पे जो प्लेस कर रहा है कंक्रीट को, ईजी तरीके से जो है कंक्रीट ट्रॉवल के जरिए जो है करनी के जरिए सीमेंट को इधर उधर जो है प्लेस कर सकता है कंक्रीट को। अगर लिक्विडिटी आपकी कम है, आपने पानी की मात्रा कम की है तो वर्केबिलिटी जो है आपकी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो इस केस में जो है वर्केबिलिटी आपकी कम हो जाती है, लेकिन लिक्विडिटी आपने कम की, वर्केबिलिटी डिक्रीज हुई, लेकिन इस केस में आपको स्ट्रेंथ जो है ज़्यादा मिल जाएगी। आपको यही रखनी चाहिए, आरसीसी स्ट्रक्चर्स के लिए ज़्यादातर आपको यही रखनी चाहिए। ग्रेडिंग और ग्रेडेशन क्या है, हम सॉइल में पढ़ते थे कि uniformly graded soil, well graded soil, poorly graded soil, लेकिन यहाँ पर हमें जो है केवल वेल ग्रेडेड इसकी हम बात करेंगे तो वेल ग्रेडेड क्या है कि जिसमें बड़े से लेकर जो है छोटे तक के हर पार्टिकल का ध्यान दिया गया है। यानी कि अगर कोई पार्टिकल आपका बड़ा है तो बड़े पार्टिकल के बीच के जो वॉइड्स होंगे उनमें उससे छोटे साइज के जो पार्टिकल होंगे वह आ जाएंगे, उनसे छोटे और जो पार्टिकल होंगे उसके बीच में आ जाएंगे, यानी कि कहीं पे भी आपका गैप नहीं रहना चाहिए। यानी कि वेल ग्रेडेड बिल्कुल छोटे से बड़े तक के जो है सब पार्टिकल्स का इसमें ध्यान रखा जाएगा। उसके बाद वेल ग्रेडेड अगर मैं पार्टिकल की बात करूँ तो वेल ग्रेडेड पार्टिकल की अगर मैं बात करूँ तो इसकी वर्केबिलिटी भी इंक्रीज होगी, स्ट्रेंथ भी इंक्रीज होगी, ड्यूरेबिलिटी भी इंक्रीज होगी। अगर वेल ग्रेडेड पार्टिकल आपके अगर कंक्रीट में ज़्यादा हैं तो सुकार्यता बढ़ेगी, सामर्थ्य बढ़ेगी, स्थायित्व तो बढ़ेगा, तीनों चीज़ें बढ़ेंगी।
अब बात करते हैं कि workability of concrete by slump test is expressed as यानी कि जो आपका जो स्लम्प टेस्ट किया गया था वर्केबिलिटी फाइंड आउट करने के लिए कंक्रीट की, जब हम उसमें क्या होता है कि कोन के बोथ हैंडल्स को जो है पकड़ के ऊपर को कोन को उठाते हैं तो क्या होता है कि कंक्रीट जितनी जो है स्टेबल रहेगी वह तो रहेगी, लेकिन ऊपर की कंक्रीट जो गिर।